Hello guys, welcome to R K cyber cafe. आज का हमारा टॉपिक है कि bihar ssc का जो फॉर्म आप लोगों ने भरा था तो उसका जो है आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने का लास्ट डेट 18 फरवरी 2024 था, जिसको कि बढ़ा करके जो है आपको 18 मार्च 2024 कर दिया गया है। ये उसका जो है आ, सूचना है, नोटिफिकेशन जो आया है नया 16/2/2024 को कि आयोग के आवश्यक सूचना ज्ञापक 231 दिनांक 15/1/2024 के द्वारा द्वितीय द्वितीय इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा हेतु आवेदन ऑनलाइन आवेदन समर्पित करने वाले अभ्यर्थियों के ऑनलाइन आवेदन की त्रुटि में सुधार एवं आरक्षण, शैक्षणिक, तकनीकी, वांछनीय योग्यता संबंधी तथा अन्य सभी प्रमाण पत्रों की मूल प्रति की स्कैन कॉपी पीडीएफ के रूप में आयोग की वेबसाइट पर अपलोड अपलोड करेंगे। ठीक है, <clears throat> अपलोड करने का डेट जो है आपको 18/1/2024 से 18/2/2024 यानी 18 फरवरी 2024 तक निर्धारित की गई थी। कृपया अभ्यर्थियों द्वारा गलत प्रमाण पत्र अपलोड होने के हो जाने के परिप्रेक्ष्य में आयोग कार्यालय में अभ्यावेदन समर्पित करते हुए प्रमाण पत्र अपलोड करने हेतु पुनः एक अवसर प्रदान किए जाने का अनुरोध किया गया है। साथ ही कतिपय अभ्यर्थियों द्वारा पासवर्ड भूलने पासवर्ड भूलने की स्थिति में नया पासवर्ड ओटीपी सिर्फ ईमेल पर भेजी जाने के प्रावधान को ईमेल के अतिरिक्त रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर भेजने का अनुरोध किया गया है। ठीक है, अब जो है आपको ईमेल के साथ साथ मोबाइल पे भी आपको आईडी पासवर्ड चला जाएगा। ठीक है, इसके बाद जो है इसका न्यू डेट मैं आपको सीधा सीधा बता दूं, इसका जो है अंतिम तिथि 18 फरवरी 2024 के स्थान पर 18 मार्च 2024 तक विस्तृत की जाती है। इसमें जो है आपको सभी प्रमाण पत्र का मूल प्रति बोलता है स्कैन करके अपलोड करने के लिए, ना कि उनका जो है फोटो कॉपी अपलोड करना है। ठीक है, यहाँ पे आपको जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है। ठीक है, तो चलिए मैं आपको लॉगिन करके जो फिर से पुनः एक बार जो है बता देता हूँ। यहाँ पे जो आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड डाल के कैप्चा डाल के लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद जो आपको देखिए ये आपका लास्ट जो है लास्ट दिख रहा है यहाँ पे जो है, यदि आपके पीडीएफ प्रमाण पत्र ठीक से अपलोड नहीं किए गए हैं तो उन्हें केवल एक बार पीडीएफ पुनः प्रमाण पत्र पुनः अपलोड करने का विकल्प उपलब्ध है। ठीक है, यहाँ पे देखिए आपको दिख रहा है वन टाइम री अपलोड सर्टिफिकेट्स। ठीक है, और ये प्रिंट अपडेट फॉर्म आपने इससे पहले जो भरा होगा इसको जो है आपको एक बार डाउनलोड कर लेना है। ठीक है, इसको जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपको कुछ इस प्रकार का जो आ जाएगा। आपको नीचे आ जाना है सीधे। यहाँ पे देखिए आपको डॉक्यूमेंट सब यहाँ पे दिख रहा है, तो आपको यहाँ से जो है देख लेना है कि आपका डॉक्यूमेंट डाउनलोड होता है या नहीं। ठीक है, ये देखिए मैंने पहला डॉक्यूमेंट अपलोड कर लिया।
मैंने पहला डॉक्यूमेंट अपलोड कर लिया, वो हो रहा है। दूसरा डॉक्यूमेंट ये भी जो है आपको डाउनलोड हो रहा है। इसके बाद जो है आपको तीसरा डॉक्यूमेंट यहाँ से देख लेना है, ठीक है। ये देखिए, ये तीसरा डॉक्यूमेंट भी अपलोड हो गया है और डाउनलोड भी हो रहा है, ठीक है। अब आपको नेक्स्ट चौथा डॉक्यूमेंट जो है देख देखिए चौथा डॉक्यूमेंट में आपको इस तरह से एरर आ रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब है जो आपका डॉक्यूमेंट सही से अपलोड नहीं हुआ है। आपको जो है इसको फिर से अपलोड करने का ऑप्शन दिया गया, आपको यहाँ से फिर से अपलोड इसको कर लेना है। एक भी डॉक्यूमेंट अगर आपका नहीं दिखा रहा है तो आपको जो है इसको फिर से अपलोड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको one time re upload documents, re upload certificate पे जो है आपको क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद देखिए आपको ये फिर से जो है अपलोड का ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। आपको फिर से यहाँ से सारा डॉक्यूमेंट आपको चूज कर लेना है, उसके बाद फिर सबमिट करना है। तो चलिए मैं सारा चीज़ पहले सिलेक्ट कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सारा चीज़ जो है फिर से सिलेक्ट कर लेना है, उसके बाद जो है आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद जो है आपको फिर से यहाँ पे जो है चेक कर लेना है, ये सारा चीज़ जो है आपका डाउनलोड हो करके दिखा रहा है कि नहीं। अगर नहीं दिखा रहा है तो इसको जो है दोबारा आपको फिर से जो है करना है। री अपलोड का ऑप्शन नीचे आपको दिख रहा है, यहाँ पे जो है आपको पहले इसको सारा सारा पेपर को एक एक करके जो है सिलेक्ट करके देख लेना। अगर एक भी पेपर नहीं दिखा रहा है तो आपको जो है दोबारा अपलोड करना है, ठीक है। दिखा रहा है तो इसको जो है आपको यहाँ से टिक करके सब फाइनल सबमिट कर देना। अगर नहीं दिखा रहा है तो आपको री अपलोड सर्टिफिकेट पे क्लिक करके जो है इसको फिर से अपलोड करना है। ये दिखा रहा है तो इसको जो है पूरा फाइनल सबमिट कर देना है और यहाँ से आपको प्रिंट अपडेटेड एप्लीकेशन फॉर्म जो है डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। और हाँ, अगर आपके पास ये पहले वाला पीडीएफ है तो पीडीएफ पे ही आप यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं कि आपका डॉक्यूमेंट जो है डाउनलोड होके दिखा रहा है कि नहीं। अगर पीडीएफ नहीं है तो आप लॉगिन करके जो है देख सकते हैं। यहाँ पे आपको सारा डॉक्यूमेंट जो है ये दिखाना चाहिए, ठीक है। तो ये जो है जिन्होंने अप्लाई कर लिया ये जो पीडीएफ से जो है अपना चेक ज़रूर करवा ले कि आपका सारा डॉक्यूमेंट अपलोड हुआ है कि नहीं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thanks for watching. Radhe Radhe.